हाय फ्रेंड्स, आज हम बनाते हैं घर पे मिक्सचर। मिक्सचर आप आसानी से घर पे बना सकते हैं और बहुत ही कम लागत में बहुत सारा बन के रेडी भी हो जाता है और इसका टेस्ट काफ़ी बढ़िया बनता है। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए फिर बनाते हैं। नमकीन मिक्सचर बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे खड़ा मसूर। ये जो दाल आती है ना, ऑरेंज कलर की मसूर दाल, बस वही है साबुत। अब इसे फूलने देंगे। अब उसी टाइम हम डाल देंगे एक चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा। बेकिंग सोडा डाल के यदि फुलाएंगे तो आपका नमकीन एकदम खस्ता बन के रेडी होगा। अब इसे तीन से चार घंटे के लिए भिगो के छोड़ देना है। अब सेम तरीके से चना दाल को भी भिगो लेंगे। अब इसे भी मैंने एक बार धो लिया है अच्छे से। अब इसमें भी डाल देंगे एक चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा। अब बेकिंग सोडा डालेंगे तो ये भी एकदम खस्ता बनेगा। अब इसे भी तीन से चार घंटे के लिए हमें दाल को छोड़ देना है। अब तीन घंटा हो गया है, मसूर पूरी अच्छे से फूल गया है। अब क्या करना है, एक किचन टॉवेल लेना है। अब किचन टॉवेल के ऊपर ये सारे मसूर को इस तरह फैला देना है। फैलाने से इसमें जो भी पानी रहेगा ना, वो मॉइस्चर निकल जाएगा, क्योंकि जैसे ही आप तेल में डालेंगे वैसे ही ना छींटा पड़ने लगता है और थोड़ा सा पानी सूखा हुआ होता है तो बहुत ज़्यादा आसानी होता है बनाने में। अब देखिए इस तरह से हमें पानी को पोंछ लेना है। अब चना दाल भी फूल गया है। अब चना दाल को भी इसी तरह हम किचन टॉवेल में फैला लेंगे और फैला के पंखे के नीचे 15 से 20 मिनट के लिए छोड़ देंगे। तो इसमें जो भी पानी होगा वो सारा सूख जाएगा। सिर्फ पानी को सुखाना है, दाल को नहीं सुखाना है। 15 से 20 मिनट में आसानी से पानी सूख जाएगा। अब बूंदी बना लेते हैं, क्योंकि मिक्सचर में बूंदी का टेस्ट अच्छा लगता है। उसके लिए लेंगे एक कप बारीक बेसन, एकदम बारीक वाली है। बारीक वाली बेसन से बूंदी अच्छी बनती है। अब इस बेसन में डालेंगे आधा चम्मच नमक। और नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डाल दें। एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, हल्दी ज़्यादा नहीं डालें क्योंकि बहुत ज़्यादा पीला हो जाता है। और एक चौथाई चम्मच हींग पाउडर। हींग पाउडर ज़रूर से डालें क्योंकि हींग पाउडर डालने से अच्छा फ्लेवर आता है। अब थोड़ा सा बूंदी को खस्ता बनाने के लिए डालेंगे एक चम्मच तेल। एक ही चम्मच डालना है, ज़्यादा नहीं डालना है। बस अब तेल डाल के बेसन में मिक्स कर देना है सारे मसाले को। बूंदी बनाते टाइम आपको ये ध्यान रखना है कि बेसन को आप किस तरह से घोले हैं। बहुत अच्छे से घोलेंगे तभी बूंदी आपका अच्छा बनेगा। अब देखिए हमने एक बार थोड़ा सा पानी डाला है, फिर थोड़ा सा डालेंगे, थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे और अच्छे से दो मिनट तक इस तरह फेंट के घोलेंगे। अब बेसन को हमें किस तरह से घोलना है, जैसे हम लोग बेसन का पकौड़ी बनाते हैं तो कैसे पकौड़ी बनाने के लिए बेसन को घोलते हैं, बस उसी तरह से घोलना है, एकदम फ्लफी कर देना है, तो आपका बूंदी बहुत बढ़िया बनेगा। अब देखिए इसकी कंसिस्टेंसी बहुत ज़्यादा पतली भी नहीं है, बहुत ज़्यादा गाढ़ी भी नहीं है। अब बेसन को हमने घोल के रेडी कर लिया है। बेसन को 10 से 15 मिनट के लिए इसी तरह छोड़ देंगे।
अब मिक्सचर में डालने के लिए सेव बना लेंगे। उसके लिए दो कप बेसन लेंगे। बेसन आप कोई सा भी ले सकते हैं।
अब इस बेसन में डालेंगे नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग और हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर एकदम चुटकी भर ही डालना है। अब इस बेसन में डालेंगे एक चौथाई चम्मच हींग पाउडर। हींग पाउडर बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है सेव में। अब इसमें डाल देंगे तीखी वाली लाल मिर्ची आधी छोटी चम्मच और थोड़ा सा मोयन डालेंगे। मोयन डालने से सेव एक आपका एकदम खस्ता बन के रेडी होगा। अब इन सारे मसाले को अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब बेसन में सारा मसाला मिक्स हो गया है। अब थोड़ा थोड़ा पानी डाल के सख्त डो रेडी कर लेंगे। अब बेसन का सख्त डो रेडी हो गया है। अब इसे 10 मिनट के लिए साइड में रख लेते हैं और बूंदी बनाते हैं। बूंदी बनाने के लिए एक बूंदी वाला झारा लेंगे। अब उसके ऊपर बेसन का घोल जो हमने रेडी करके रखा था उसे डाल देंगे। अब झारा को हल्के हल्के से हिलाना है। जैसे आप हिलाएंगे वैसे ही बूंदी आपका नीचे गोल गोल गिरना शुरू हो जाएगा। झारों को एकदम ऊपर रखना है, नीचे नहीं रखना है। आप बहुत ज़्यादा नीचे रखेंगे झारा को तो आपका बूंदी गोल गोल नहीं बनेगा, लंबा लंबा बन जाएगा और इस तरह से एकदम गोल गोल बूंदी बन के रेडी होगा। अब एक बार बूंदी को इस तरह से चला लेते हैं और बूंदी दो मिनट में बन के रेडी हो जाता है। देखिए अब एकदम गोल गोल बूंदी दिख रहा है ना। अब इसे हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं इस तरह से। अब सेम प्रोसेस से बाकी का भी बूंदी बना लेंगे। अब सारे बूंदी बन के रेडी हो गए। आप देख सकते हैं किस तरह से एकदम ऊपर से डालने से आपका बूंदी एकदम गोल गोल बनेगा। अब इसी तेल में हम दाल को तल लेते हैं। मसूर की दाल है जिसको हमने थोड़ी देर के लिए पंखे के नीचे सुखा लिया है। अब दाल को तब तक तलना है जब तक ऊपर से पूरा झाग ख़त्म नहीं हो जाए। अब देखिए पूरा झाग यदि ख़त्म हो गया होगा तो समझिएगा आपका दाल पूरा अच्छे से क्रिस्पी हो गया है। अब ये पूरा झाग ख़त्म हो गया। अब इसे हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं इस तरह से। इसमें जितना भी एक्सेस ऑयल होगा वो पूरा निकल जाएगा। अब इसी तरह हम बाकी का भी दाल तल लेंगे। अब सेम तरीके से हम चने दाल को भी तल लेंगे। मीडियम फ्लेम में तलना है, बहुत लो फ्लेम नहीं करना है, बहुत हाई फ्लेम नहीं करना है। मीडियम फ्लेम में आप दाल को तलेंगे तो आपका दाल क्रिस्पी बनेगा। अब ये चना दाल भी अच्छे से क्रिस्पी हो गया है। आप देख सकते हैं ऊपर का झाग पूरा ख़त्म हो गया है। अब इसे भी हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। अब बेसन से सेव बना लेते हैं। उसके लिए सेव बनाने वाला लेना है। ये मार्केट में बहुत ही इजीली अवेलेबल है या फिर आप ऑनलाइन भी परचेज़ कर सकते हैं। अब इसमें थोड़ा सा तेल लगाएंगे। तेल लगा के चिकना कर लेंगे। तेल लगा के चिकना कर लेने से बेसन अंदर तक चिपकता नहीं है। अब इस तरह से लंबा करेंगे और बेसन को इसके अंदर इस तरह से बस अब उसी तेल में इस तरह से प्रेस करते जाएंगे और सेव आसानी से बना लेंगे। इससे सेव बनाने में बहुत ही आसानी होती है और काफ़ी जल्दी बन के रेडी हो जाता है। अब ये सेव भी बन के रेडी हो गया। अब इसे भी हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। अब थोड़ा सा कॉर्नफ्लेक्स तल लेते हैं। यदि आपके पास कॉर्नफ्लेक्स है तो ठीक है, यदि नहीं है तो कोई बात नहीं, लेकिन कॉर्नफ्लेक्स रहने से बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है मिक्सचर। अब इस तरह से तेल में डालेंगे और तेल में डाल के इस तरह से हम तल के निकाल लेंगे। अब ये कॉर्नफ्लेक्स अच्छे से तला गया। अब इसे भी हम प्लेट में निकाल लेते हैं। अब इस मिक्सचर में एक कप के करीब मूंगफली डालेंगे। अब इस मूंगफली को तेल में तल लेंगे मीडियम फ्लेम में। अब हमने मूंगफली को भी मीडियम फ्लेम में तल लिया है। मूंगफली तलते टाइम थोड़ा सा ध्यान रखना होगा कि आप मीडियम फ्लेम में ही तलें। यदि हाई फ्लेम करेंगे तो ऊपर से ब्राउन हो जाएगा और अंदर से कच्चा रह जाएगा मूंगफली। अब इसे भी हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं।
अब फिर से इसी तेल में एक कप पोहा डालेंगे, पोहा को भी तल लेंगे। पोहा थोड़ा सा तेल ज़्यादा एब्जॉर्ब करता है, इसलिए ज़्यादा नहीं डालें, एक ही कप पोहा को तलें। अब देखिए पोहा भी तला गया, पोहा को भी हमने निकाल लिया है। अब इस मिक्सचर में हम थोड़ा सा करी पत्ता डालेंगे। करी पत्ता को इस तरह से झारा के ऊपर रख दें और बस इस तरह से निकाल लें। मिक्सचर बनाने के लिए एक बड़े से बर्तन लेना है। बड़े से बर्तन में हमने जो सारी चीज़ को तल के रखा है इस तरह से सारे को डाल देंगे। सारी चीज़ को इस बड़े बर्तन में डाल लिया है। अब देखिए सेव थोड़ा बड़ा बड़ा है तो इस तरह से हाथ से हल्का हल्का सा चूरा कर लें कि सारा सेव टूट जाए। को चटपटा बनाने के लिए इसमें सारा मसाला डालेंगे। आधी छोटी चम्मच काला नमक, काला नमक ज़रूर से डालें मिक्सचर में। आधी छोटी चम्मच पीसी हुई चीनी, पीसी हुई चीनी ज़्यादा नहीं डालना है। एक चम्मच धनिया पाउडर, धनिया पाउडर भी बहुत ज़रूरी है। आधी छोटी चम्मच सेका हुआ जीरा पाउडर, थोड़ा सा चाट मसाला, थोड़ा सा लाल मिर्ची मैं यहाँ पे कलर के लिए डाल रही हूँ, तीखी वाली लाल मिर्ची अलग से डालेंगे। थोड़ा सा सादा नमक, में थोड़ा सा खट्टापन लाने के लिए चुटकी भर साइट्रिक एसिड डालेंगे। साइट्रिक एसिड से थोड़ा सा खट्टापन आता है। और थोड़ा सा डालेंगे आधा चम्मच अमचूर पाउडर। अब मिक्सचर को तीखा बनाने के लिए डालेंगे घर की पिसी हुई लाल मिर्ची। अब इस मिक्सचर में डालेंगे थोड़ा सा आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर से थोड़ा सा कलर अच्छा आता है। अब इसमें हम डाल देते हैं जो हमने करी पत्ते को तल के रखा है वो इस तरह से, और सारे मसाले को मिक्स कर देते हैं मिक्सचर में। अब ये सारे मसाले मिक्सचर में पूरे अच्छे से मिल गए हैं। अब ये मिक्सचर बनके रेडी हो गया। आप इस तरह से आसानी से घर पे मिक्सचर को बना सकते हैं, बना के स्टोर करके भी रख सकते हैं और बहुत ही कम लागत में ढेर सारा बनके रेडी भी हो जाता है। फ्रेंड्स, अगर आज की ये रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें। फिर मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।